अब बात शाहरुख खान की फिल्म Pathaan की करते हैं। विवादों के बीच Pathaan आज रिलीज हो गई है। देश भर के कई शहरों में फिल्म के विरोध में प्रदर्शन हो रहे हैं। हिंदूवादी संगठन फिल्म का विरोध कर रहे हैं। मध्य प्रदेश के इंदौर और ग्वालियर में प्रदर्शन किया गया। इंदौर में तो विरोध की वजह से फिल्म के फर्स्ट शो को कैंसिल तक करना पड़ गया, तो वहीं कई जगहों पर फिल्म के रिलीज होने पर जश्न भी मनाया गया और केक काटा गया। महाराष्ट्र के पुणे की बात की जाए, यहाँ फिल्म के रिलीज होने पर आतिशबाजी की गई, तो वहीं बिहार के भागलपुर में सिनेमाहॉल के बाहर लगे पोस्टर फाड़ दिए गए, उन्हें जला दिया गया। तो कहीं फिल्म का विरोध हो रहा है। आपने मध्य प्रदेश की, बिहार की तस्वीरें देखी। इंदौर में, महाराष्ट्र और मुंबई की बात की जाए तो यहाँ पर फिल्म के समर्थन में लोग केक काट रहे हैं, आतिशबाजी कर रहे हैं। तो वहीं विरोध आगरा में हो रहा है, इंदौर में हो रहा है और साथ ही जश्न की बात की जाए तो पटना से भी जश्न की तस्वीरें सामने आई हैं। फिल्म Pathaan का कई शहरों में विरोध जारी है। बिहार के भागलपुर की बात करें तो बजरंग दल के कार्यकर्ताओं ने फिल्म का विरोध यहां किया।
ये सब घर से ही हैंडीक्राफ्ट का बिजनेस करके हर महीने लाखों कमाते हैं। आपको भी ये करना है, इनसे सीखना है तो ffreedom app को अभी डाउनलोड कीजिए।
भागलपुर के दीप प्रभा सिनेमा हॉल में एबीवीपी और बजरंग दल के कार्यकर्ताओं ने पोस्टर तक फाड़े और अपना विरोध व्यक्त किया। सिनेमा हॉल में पोस्टर फाड़ने के बाद वहीं पर उन्हें जला दिया गया। तो वहीं इंदौर में Pathaan का भारी विरोध हुआ। इंदौर के सपना संगीता मल्टीप्लेक्स में शाहरुख खान की फिल्म Pathaan के पहले शो की स्क्रीनिंग को कैंसिल तक करना पड़ गया और जो लोग पहले से बुकिंग करने के बाद फिल्म देखने के लिए पहुंचे थे तो वहां हिंदूवादी संगठन और बजरंग दल के कार्यकर्ताओं ने भारी हंगामा किया, जिसके बाद संचालकों ने शो को रद्द करने का फैसला लिया। उत्तर प्रदेश के आगरा की बात की जाए तो बजरंग दल के कार्यकर्ताओं ने फिल्म के विरोध में यहां पर मार्च निकाला। दरअसल फिल्म में बेशरम रंग गाने में दीपिका पादुकोण के पहनावे को लेकर हिंदूवादी संगठन इस फिल्म का लगातार विरोध कर रहे हैं। पटना में भी फिल्म Pathaan का विरोध शुरू हो गया है और ये तस्वीरें आप देख रहे हैं। भगवा चोला पहने, हाथ में फिल्म का पोस्टर लिए, ये वो लोग हैं जो हिंदूवादी संगठन से जुड़े हुए हैं और फिल्म के रिलीज होने पर उसका विरोध व्यक्त कर रहे हैं। आप लगातार ये तस्वीरें देख रहे हैं। ऐसी तस्वीरें सिर्फ एक जगह से नहीं, पटना से नहीं, बल्कि कई और जगहों से भी आ रही हैं। मध्य प्रदेश के इंदौर की तस्वीरें हमने आपको दिखाई, भागलपुर की तस्वीरें हमने आपको दिखाई। देखिए हाथों में इनके फिल्म का पोस्टर है, भगवा चोला इन्होंने पहना हुआ है, इनमें बड़े बच्चे सब शामिल हैं और इस फिल्म के रिलीज होने का ये विरोध कर रहे हैं। नीचे हवन कुंड बना रखा है और उसमें पोस्टर्स को आहुति देते हुए ये तस्वीरों में आपको नजर आ रहे हैं। शाहरुख खान के फैंस की अगर बात की जाए तो वो Pathaan फिल्म का बेसब्री से इंतजार कर रहे थे और आज फिल्म के रिलीज होने पर कहीं आतिशबाजी की गई तो कहीं केक काटकर खुशियां मनाई गई। ये भी एक तस्वीर हम आपको दिखा रहे हैं जहां फिल्म के रिलीज होने पर लोग देखिए कितने खुश हैं। ये भी पटना की तस्वीर है।
ये तीन अलग अलग तस्वीरें आपके सामने, मुंबई, पटना, पुणे, ये समर्थन में तस्वीरें आई हैं। फैंस इतने उत्साहित और खुश हैं कि कहीं आतिशबाजी हो रही है, पटाखे चलाए जा रहे हैं, तो कहीं केक काटकर फिल्म के रिलीज होने का जश्न मनाया जा रहा है। और जो मुंबई से तस्वीरें हैं उनमें भी आपको वो खुश और उत्साहित शाहरुख के फैंस नजर आ रहे हैं जो फिल्म के रिलीज होने से बेहद खुश हैं। अब आपको एक ही शहर की दो तस्वीरें दिखाते हैं। पटना की दरअसल ये तस्वीरें हैं जो अब हम आपको दिखाएंगे। पटना की अगर बात की जाए तो देखिए, जहां एक तरफ कुछ लोग इस फिल्म के रिलीज होने से नाराज हैं, विरोध प्रदर्शन कर रहे हैं, पोस्टर्स फिल्म के जला रहे हैं, तो वहीं दूसरी तरफ फिल्म के जो प्रेमी हैं वो फिल्म के रिलीज होने पर केक काट के जश्न मना रहे हैं, खुशियां मना रहे हैं। और इस केक पर भी फिल्म Pathaan का पोस्टर आपको नजर आ रहा है। अब एक ही शहर की ये दो तस्वीरें जहां कुछ लोग फिल्म के गाने बेशरम रंग में दीपिका पादुकोण के पहनावे से नाराज होकर लगातार जिस दिन से वो गाना रिलीज हुआ है फिल्म के खिलाफ प्रदर्शन कर रहे हैं, प्रोटेस्ट कर रहे हैं। और देखिए यहाँ पर पोस्टर्स को जला तक दिया। वहीं पटना से समर्थकों की तस्वीरें भी सामने आई हैं जो फिल्म रिलीज होने की खुशियां केक काटकर एक दूसरे को केक खिलाकर मना रहे हैं। पटना की ये दो तस्वीरें बताती हैं कि जहां एक धड़ा फिल्म के रिलीज होने से खुश है, तो वहीं एक ऐसा भी धड़ा है जो फिल्म के रिलीज होने से बिल्कुल खुश नहीं है और उनकी तरफ से विरोध में पोस्टर्स को आग लगाई जा रही है। हालांकि इसी तरह की तस्वीरें पूरे देश से सामने आ रही हैं। अगर मध्य प्रदेश की बात की जाए तो वहां पर भी इंदौर, ग्वालियर से ऐसी तस्वीरें सामने आई जहां फिल्म के खिलाफ प्रदर्शन हुआ।
सनातन धर्म भगवा के प्रति कितना जागरूक है, यही भगवा रंग से हम लोगों का दिन का उजाला होता है। जो हम लोग सुबह में उठते हैं तो इसी का नाम लेके पूरा दिन एनर्जी काम करते हैं। भगवा रंग हिंदू राष्ट्र का ये एक तरह सा चिन्ह है। Shah Rukh Khan को इस तरीके का मूवीज नहीं बनाना चाहिए।
ये सब घर से ही हैंडीक्राफ्ट का बिजनेस करके हर महीने लाखों कमाते हैं। आपको भी ये करना है, इनसे सीखना है तो ffreedom app को अभी डाउनलोड कीजिए।
मैं प्रधानमंत्री से आग्रह करूंगा, देश के राष्ट्रपति महोदय से मैं आग्रह करूंगा, ऐसे ऐसे कलाकारों को पाकिस्तान भेजना चाहिए। ये पाकिस्तान का एजेंट है शाहरुख खान। कृष्णा कुमार सिंह कल्लू।
तो आपने सुना, जो लोग फिल्म की रिलीज होने का विरोध कर रहे हैं, तमाम बड़ी बातें उनकी तरफ से कही गई। उन्होंने कहा कि वो सरकार से विरोध मांग करेंगे कि इस तरह की फिल्में रिलीज नहीं होनी चाहिए, शाहरुख खान को इस तरह की फिल्में नहीं बनानी चाहिए और यहां तक कि उन्होंने शाहरुख खान को पाकिस्तान का एजेंट तक करार दे दिया। और पोस्टर्स को देखिए फिल्म के विरोध में कैसे जला रहे हैं। वहीं दूसरी तस्वीर आप उन उत्साहित फैंस की देख रहे हैं जो फिल्म पठान के आज रिलीज होने से बेहद खुश हैं और पठान वाला केक काटकर फिल्म के रिलीज होने की खुशियां मना रहे हैं।
हक नहीं से हिंदू।
IndiaTV हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें India TV news Google Play Store या ऐप स्टोर पर।